आज maa Kali का varsgath है, जो कि हमारे गांव में इतनी तादादें लगी हुई है, बहुत दूर दूर से लोग आए हुए हैं माँ के varsgath में। कल यानी 10 तारीख को कीर्तन चालू हुआ था, आज पूर्णाहुति था। इसी उपलक्ष्य में रखा गया था। माँ के दरबार में हम लोग उपस्थित हैं और आज माँ का varsgath है। हमारा यही उद्देश्य रहेगा कि दिखाएं आप लोगों को चारों तरफ से कवर करके। चलिए हम शाम तक कवर करते रहेंगे इसमें और दिखाएंगे आप लोगों को ज़रूर कैसे कैसे क्या हो रहा है। चलिए, काली जी का varsgath मनाया जा रहा है आज और चालू हो गया है। पंडित जी कथा कह रहे हैं, हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं आप लोगों को। अभी कथा हो रहा है। माँ के दरबार में जो पूजा किया फूल वगैरह है तो साफ सफाई किया जा रहा है। देखिए, फिर इनको नहलाया जाएगा और फिर पूजा अर्चना चालू होगी, पूजा किया जाएगा। हम आप लोग को दिखाने का प्रयास करेंगे। अभी काली जी का स्नान करवाया जा रहा है, पंडित जी स्नान करवा रहे हैं।
और लोटावा ले, और लोटावा लेके जा दे।
maa Kali को स्नान करवाया जा रहा है। बाबा अपने कथा से maa Kali का स्नान करवा रहे हैं और हमारा उद्देश्य यही रहेगा कि आप लोगों को दिखाते रहें। maa Kali को स्नान करवाया जा रहा है।
भक्तगण प्रवेश किए हैं अंदर और स्नान करवा रहे हैं लोग। maa kali का स्नान करवा के पूजा वगैरह हो गया और बजरंग बली के मंदिर में प्रवेश किए हैं पंडित जी। और चलिए हम वहीं पर ले चलते हैं आप लोगों को।
प्राणाय स्वाहा। अब पांच बार जल। प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, वयानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा। पान का पत्ता
महावीर जी का पूजा वगैरह हो चुका है, हम आपको देखिए दिखा रहे हैं। और ऐसे पंडित जी का कथा हम नहीं सुनवा रहे हैं, नहीं तो अगर सुनवाएंगे तो शाम हो जाएगा इसी में, इसलिए हम सोचे कि थोड़ा थोड़ा करके कवर करके आप लोगों को दिखाते रहे हम। देखिए पंडित जी बैठे हुए हैं, वैसे कथा चल रहा है, हम म्यूट करके दिखा रहे हैं आप लोगों को। अगर थोड़ा थोड़ा हम नहीं दिखाएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए हम सोचे कि थोड़ा थोड़ा करके दिखाते रहें आप लोगों को। अभी कवर करके चलिए हम आगे ले चलते। वैसे maa kali का वर्षगांठ है। पहले तो इनका नाम <clears throat> माँ कल्याणेश्वरी है और हेनवा गांव में उपस्थित है। इनकी शक्तियाँ बताने से पहले कुछ हम पीछे चलेंगे। वैसे माँ को यहाँ स्थापना करने के लिए दूसरे गांव से मिट्टी लाया गया था, यानी कहने का मतलब दूसरे मंदिर से मिट्टी लाया गया था। वो भी उस गांव वाले मिट्टी देने के नाम नहीं ले रहे थे, तो यहाँ के बुजुर्ग नाखून में करके मिट्टी लाए थे। वैसे तो माँ पुरानी है यहाँ के, लेकिन 5 से 6 साल हुआ इनका नामकरण किया हुआ। पहले कोई नाम नहीं था माँ का। वैसे ये हमारे गांव के कुल देवी हैं। 5 से 6 साल हुआ इनका नाम किया हुआ, नामकरण किया हुआ। वैसे इनका नाम माँ कल्याणेश्वरी हुआ, क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा जब किया गया, इनको अंदर किया गया, तो यही नाम रखा गया पंडित जी के अनुसार। वो बोले कि यही नाम अच्छा है माँ का। इस पूजा से हट के कुछ गांव के भी चर्चा कर लेते हैं कि ये गांव कब बसा।
तो आप लोगों को बता दूं कि 500 वर्ष पूर्व यहाँ जंगल हुआ करता था और यहाँ के यानी इस गांव के बुजुर्ग आए दो भाग में, एक 5 भाई थे और एक 4 भाई थे। दोनों लोग यहाँ पर आए, जैसे कि पहले आए और यहीं अपना घर बना लिए और रहने लगे। पहले राजा महाराजाओं की खेत खलिहान हुआ करता था। जब ऐसा प्रथा टूटने लगा, टूटा तो इस गांव के जिम्मे 360 बीघा खाता में आया और उन्होंने ये खेती बाड़ी करना शुरू किया और रहने लगे यहाँ पर। यानी 9 भाई के जिम्मे 360 बीघा ज़मीन हुआ। वैसे जब ये गांव बसा तो कुछ दिन के बाद कोई ब्रह्मचारी आए और बोले कि जिस गांव में माँ का आसन ना हो, स्थान ना हो, तो गांव में रहना बेकार है। तो इसलिए कुछ लोग सोचे कि भाई मंदिर तो निर्माण करानी चाहिए, माँ को स्थापित करनी चाहिए। कहानी बताते बताते यहाँ की शूटिंग भी करना है। चलिए। अभी काली जी और महावीर जी का झंडा गाड़ रहे हैं भक्तजन। देखिए कैसे।
चंद्रमा मनसो जायत सूर्यो जायत वायुः
अभी मैं साउंड म्यूट रही, बाकी अपने से बोलब हम। अभी मैं कवर करेगा बा। पूजा होने के बाद भंडारा का भी आयोजन किया गया था। वैसे गांव दूर दूर के लोग आए हैं और भंडारा में शामिल हैं, प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं लोग।
कि रोज रोज माई तू गवावा।